नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ बढ़िया होंगे। स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्यारे multipurpose channel Pariksha Niketan a unique journey of destination में। और यहाँ पर हम लोग लगातार वीडियो के जो री एग्जाम होना है उसके लिए प्रैक्टिस सीरीज चला रहे हैं और लगातार क्वेश्चंस को डिस्कस भी कर रहे हैं। तो उसी क्रम में आज हम आपके सामने लेके आए हैं Unit Test 7, जहां पर हम लोग वर्ल्ड Geography के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आपको बिल्कुल भी समय बर्बाद नहीं करना है और साथ ही साथ में जो आपको 15 क्वेश्चन कराए जाएंगे, इन 15 क्वेश्चन का जो एनालिसिस है उनसे आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर 1 आपके सामने दिया गया है, पूछा गया है सबसे छोटा दिन उत्तरी गोलार्ध में कब होता है। यानी कि अगर हम बात करेंगे, ये पूरे हमारी मान लो पृथ्वी है, ठीक है, और इस पृथ्वी को दो भागों में बांटा गया है, एक है आपका नॉर्थ वाला पार्ट, एक है आपका साउथ वाला पार्ट। इसको कहा जाता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर यानी उत्तरी गोलार्ध, और इसको कहते हैं साउदर्न हेमिस्फीयर यानी कि दक्षिणी गोलार्ध। तो क्वेश्चन ये पूछा गया कि उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कब होता है। तो स-, सबसे छोटा दिन होता है, ये होता है आपका 22 दिसंबर को। ठीक है, तो स-, सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर को होता है। और सबसे अगर बड़ा दिन की बात करेंगे इसके नॉर्थन हेमिस्फीयर में ही, तो वो होता है आपका 21 जून को। तो दोनों चीज़ें आपको क्या रखनी है याद। और अगर वहीं उल्टा कर देंगे, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन क्या होगा, तो वो इसका उल्टा हो जाएगा फिर, ठीक है, वही फिर यहाँ 21 जून हो जाएगा, वहाँ 22 दिसंबर हो जाएगा। ठीक, तो ये ध्यान रखना आपको, क्योंकि उत्तरी गोलार्ध का ही अपोजिट क्या होता है, दक्षिणी गोलार्ध होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अब इसके बारे में थोड़ा जानकारी देख लीजिए आप। इसको जो शीतकालीन अयनांत इसको कहा जाता है, यानी वही उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन की बात कर रहे हैं, उसको 22 दिसंबर कहा जाता है। लेकिन कई बार एग्जाम में ये देखा गया है कि 22 दिसंबर ऑप्शन में नहीं था, तब उस स्थिति में आप 21 दिसंबर लगा सकते हैं, लेकिन पहले ऑप्शन आपको प्रायोरिटी किसको देनी है, 22 दिसंबर को देनी है। और ग्रीष्मकालीन अयनांत यानी कि गर्मियों में सबसे जो बड़ा दिन होता है वो 21 जून को माना जाता है। ठीक है, तो उत्तरी गोलार्ध में 21 जून सबसे बड़ा दिन होता है, लेकिन 21 जून वहीं दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, और इस, अ, जो 21 जून है ये अपने उत्तरी भारत में पड़ता है कब, ये या, या उत्तरी गोलार्ध में पड़ता है गर्मियों के सीजन में, और वहाँ पर सर्दियाँ पड़ती हैं दक्षिणी गोलार्ध में 21 जून के दिन। तो ये आपको चीज़ें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 आपके सामने दिया गया है, कौन सा देश दालों का सबसे बड़ा उत्पादक है, यानी कि which is the best producer country in the world which produces the pulses very much. Okay, तो यहाँ पे बात की जा रही दालों का सबसे बड़ा उत्पादक, तो अपना देश भारत। भारत अपना एक ऐसा देश है जहाँ पर जो दालों का उत्पादन क्या होता है सबसे, अ, ज़्यादा होता है, इसीलिए भारत को कृषि प्रधान देश कहा जाता है। ठीक है, तो दालों में भारत नंबर 1 पर है। और यहाँ पर देख सकते हैं कि भारत विश्व में शीर्ष स्थान पर है और वैश्विक उत्पादन का लगभग वन बाई फोर यानी 25% जो दालें हैं वो भारत में उत्पादित की जाती हैं। ठीक है, और खपत कितनी है, 27% है पूरे विश्व की। ठीक है, अब अगर बात करेंगे दाल खाद्यान्न के लिए उगाए गए लगभग 20% भूमि को शामिल करते हैं और देश के कुल खाद्यान्न उत्पादन का लगभग 7 से 10% उत्पन्न जो है वो केवल दालों के रूप में ही उगाया जाता है। ठीक है, दालें खरीफ और रबी दोनों मौसमों में उगाई जाती हैं। रबी का कुल उत्पादन लगभग कितना होता है, 60% से अधिक हिस्सा है, क्योंकि चना वगैरह हो गया, ये सब रबी की फसल में आते हैं। ठीक, तो ये बात करेंगे। और पहले नंबर पे अपना इंडिया है और सेकंड नंबर पे अगर हम बात करेंगे तो क्या आता है, वो आपका चाइना आता है। तो ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं आपके सामने क्या है।
निम्नलिखित में से कौन सी एशिया की सबसे बड़ी घाटी है? तो एशिया की जो सबसे बड़ी घाटी है उसको डांग घाटी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डांग घाटी, ठीक है। आप इसको कोई भी ट्रिक बना के याद कर सकते हैं, ठीक है। मैं डांग में गया, डांग यानी जंगल होता है, और वहाँ पे मैं ऐस करने गया था, ठीक है। तो ऐस करने गए थे तो एशिया की घाटी, और कहाँ गए थे? डांग में गए थे, तो वो सबसे बड़ी घाटी थी जहाँ पर आपको चलना मुश्किल हो गया। तो कोई भी ऐसी ट्रिक बना के आप याद कर सकते हैं। एशिया की सबसे बड़ी घाटी कौन सी है? डांग घाटी है, ठीक है। और ये कहाँ पड़ती है? उत्तर में महाभारत रेंज और दक्षिण में चुरिया रेंज के बीच में स्थित है आपकी कौन सी घाटी? डांग घाटी, ठीक है। और ये उसकी लेंथ दी गई है, कहाँ से कहाँ तक कितना इसका एरिया है, सारी चीज़ें आपके सामने दी गई हैं। यह बाबई नदी द्वारा बहाया जाता है, यानी कि ये जो डांग घाटी है ये इससे कौन सी नदी निकलती है? बाबई नदी निकलती है, ठीक है। और सबसे बड़ी आंतरिक तराई घाटियों में से एक है कौन सी आपकी? डांग घाटी, ओके। तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर पर। निम्नलिखित में से कौन सा देश भूमध्य रेखा पर स्थित नहीं है? भूमध्य रेखा यानी कि जो हमारा पूरा, मान लो ये हमारा विश्व है, ठीक है, और इस विश्व में ये जो सबसे बीच में जो लाइन जाती है जिसको जीरो डिग्री लैटिट्यूड यानी इक्वेटर कहा जाता है, और इसी को इक्वेटर को हिंदी में क्या बोलते हैं? भूमध्य रेखा बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देखा होगा जैसे ऊपर ये नॉर्थ अमेरिका है, नीचे साउथ अमेरिका है, ठीक है, यहाँ पे अफ्रीका है, ठीक है, फिर आपका ये यूरोप है, फिर यहाँ पे एशिया है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया है, तो ये सब हमारे महाद्वीप हैं, ओके। तो अब इन महाद्वीपों से मतलब नहीं है, यहाँ पे इन महाद्वीपों के देश भी हैं, तो कौन से ऐसा देश है जो भूमध्य रेखा पर स्थित नहीं है? तो इक्वाडोर और कोलंबिया ये भी आपका पड़ता है भूमध्य रेखा पर, युगांडा और सोमालिया ये भी आपका भूमध्य रेखा पर पड़ता है। यहाँ पे जो फिलीपींस और वियतनाम है ये नहीं पड़ते आपके भूमध्य रेखा पर, और मालदीव इंडोनेशिया ये भी आपके भूमध्य रेखा पर पड़ते हैं। तो अगर आप इस क्वेश्चन को और कंफर्म करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे मैप नहीं लगा पाया, आप गूगल पे सर्च करके कि which countries are at the equator line, तो आपको मिल जाएंगे। लगभग पूरे तेरह देश हैं आपके, ठीक है, जो आपके इक्वेटर लाइन पर स्थित हैं। यहाँ ये देखो लिखा भूमध्य रेखा पर तेरह देश स्थित हैं, वो कौन कौन से तेरह देश हैं उनको आप देख लीजिएगा एक बार, ओके। और जो जीरो डिग्री लेटीट्यूड है मैंने बता दिया, और ये नॉर्थ दो भागों में बांटता है हमारी पृथ्वी को, एक नॉर्थन हेमिस्फीयर और एक साउथर्न हेमिस्फीयर, यानी उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध, ओके। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव पर। विश्व का सबसे बड़ा भित्ति तंत्र ग्रेट बैरियर रीफ किस समुद्र में स्थित है? तो जो ग्रेट बैरियर रीफ है, ठीक है, ये आपको बताना है किस देश में, ये कोरल सागर में स्थित है। देखो कोरल का मतलब ही क्या होता है, जो आपके कोरल होते हैं जब इनकी डेथ हो जाती है तो इनकी बॉडी से क्या होता है, इनकी कंकालों से ही क्या होता है, एक प्रकार का द्वीप का निर्माण होता है, ठीक है, और, और वही द्वीप क्या करते हैं, बैरियर का काम करने लगते हैं, तो इसीलिए इसको ग्रेट बैरियर रीफ का नाम जा, जा, से जाना जाता है। तो जो ग्रेट बैरियर रीफ है ये किस समुद्र में स्थित है? कोरल सी में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर वन सही हो जाएगा, ओके। और यहाँ पर काफ़ी अच्छे अच्छे आइसलैंड हैं, यहाँ पर आइसलैंड सॉरी नहीं, यहाँ पे पर्यटक स्थल हैं जहाँ पे आप घूमने जा सकते हैं, क्योंकि इनका जो सौंदर्य है बहुत ही अच्छा होता है, और ये ऑस्ट्रेलिया के तट से थोड़ा दूर हैं। और इसमें चार सौ प्रकार के प्रवाल भित्तियाँ हैं, मछलियों की लगभग पंद्रह सौ प्रजातियाँ, चार हज़ार प्रकार के मोलस्क का संबंधित प्रवाल भित्तियाँ, इनका सबसे बड़ा विश्व का सबसे बड़ा संग्रह है। तो आप अगर देखने जाना चाहें, जैसे समुद्री गाय, ये भी सब वहीं आपको मिल जाएंगे। समुद्री गाय को डुगोंग नाम से भी जाना जाता है, तो ये सब आपको वहीं पर मिल जाएंगे, तो आप देखने जा सकते हैं बिल्कुल, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर कौन सा, छठवां क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है। केप ऑफ गुड होप ये कहाँ पर स्थित है? तो जो केप ऑफ गुड होप है ये आपको बताना है कहाँ पर स्थित है। तो ये आपका स्थित है कहाँ पर? दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? दक्षिण अफ्रीका में। तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। और दक्षिण अफ्रीका में केप प्रायद्वीप के अटलांटिक तट पर एक चट्टानी बिंदु है, ठीक है। और यहीं पर Cape of Good Hope Table Mountain National Park भी स्थित है और उसी का ये हिस्सा है। इसे पहले सोलह सौ बावन में डचों द्वारा स्थापित कैप कॉलोनी के नाम से लिया रखा गया था, इसका स्थापना की गई थी, इसीलिए इसको केप ऑफ गुड होप के नाम से आज जाना जाता है। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात पर। कौन सा एकमात्र महाद्वीप है जिससे होकर कर्क रेखा, भूमध्य रेखा यानी मकर रेखा, यानी Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn and equator, तीनों रेखाएं ट्रॉपिक ऑफ, देखो मैं थोड़ा आपको, ये आपका जीरो डिग्री अक्षांश है जिसको लैटिट्यूड यानी कि भूमध्य रेखा कहते हैं। फिर अगर हम साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी नॉर्थ डायरेक्शन में जाएंगे इसको कर्क रेखा कहा जाता है। और अगर वहीं साढ़े तेईस डिग्री हम लोग साउथ, साउथ में जाएंगे, दक्षिणी में जाएंगे, दक्षिण डायरेक्शन में जाएंगे तो इसको बोलते हैं मकर रेखा। तो कौन सा ऐसा महाद्वीप है जिससे तीनों प्रकार की जो रेखाएँ हैं वो गुजरती हैं, तो ये आपको बताना है। तो वो है आपका, जल्दी से देखो, अब यहाँ पर आपने पहली बात तो यही कन्फ्यूजन दूर करनी है कि दक्षिण अफ्रीका कोई महाद्वीप नहीं है, ये कंट्री है। तो किस महाद्वीप में? अफ्रीका। तो जो अधिकतर लोग सोच रहे होंगे इसका आंसर अफ्रीका है, तो अफ्रीका है तो यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, लेकिन आपको जल्दबाजी की कंफ्यूजन में दक्षिण अफ्रीका इसका आंसर नहीं लगा देना है, इस बात का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि दक्षिण अफ्रीका एक कंट्री है और यहाँ पे पूछा गया है कौन सा ऐसा महाद्वीप है, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ये आपको ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ है, उसको देखने से पहले आप थोड़ा इसका डिटेल देख सकते हैं, ठीक है। देशांतर अक्षांश क्या होता है, जैसे ये, ये इस तरीके से आ रही हैं इनको लैटिट्यूड बोलते हैं, इस तरीके से आ रही हैं इनको लॉन्गिट्यूड बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। भूमध्य रेखा बिल्कुल बीच से होकर जाती है, कर्क रेखा बता चुका हूँ साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में, साढ़े तेईस डिग्री साउथ में मकर रेखा है, और यहाँ पर अफ्रीका है वो तीनों से होकर गुजरता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है आपके सामने। निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व में कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? तो वो है आपका ब्राज़ील। ब्राज़ील विश्व में सबसे पहला, मतलब सबसे बड़ा उत्पादक है और लगभग पूरे वर्ल्ड का चालीस परसेंट जो आपूर्ति है वो ब्राज़ील की कॉफ़ी से की जाती है, ठीक है। और दूसरे नंबर पर अगर हम बात करेंगे तो वियतनाम आता है, और अगर गुणवत्ता यानी क्वालिटी के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो इथियोपिया की जो कॉफ़ी है वो विश्व की सबसे अच्छी कॉफ़ी मानी जाती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने दिया गया। निम्नलिखित में से कौन सा देश दुनिया में यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक है? यानी जो यूरेनियम है जिसको एक रेडियो एक्टिव तत्व भी कहा जाता है, ठीक है, ये सबसे ज़्यादा कहाँ पर आपका पाया जाता है? ये पाया जाता है कजाकिस्तान में। तो ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। और यूरेनियम का कजाकिस्तान की जो खदानें हैं, ठीक है, वो यूरेनियम का सबसे बड़ा हिस्सा साजित कर, करती हैं। दो हज़ार उन्नीस में खजानों से, इन खानों से विश्व आपूर्ति का लगभग बयालीस परसेंट, और इसके बाद दूसरे नंबर पे आता है कनाडा तेरह परसेंट, फिर तीसरे नंबर पे आता है ऑस्ट्रेलिया बारह परसेंट। इनका उत्पादन कहाँ से, यूरेनियम का उत्पादन यहाँ से किया जाता है। यूरेनियम की जो बढ़ती मात्रा है जो पचास परसेंट अधिक हो चुकी है का उत्पादन सी टू लीचिंग द्वारा किया जाता है, ठीक है, ये विधि है।
Okay, next question number ten आपके सामने दिया गया है। वायुमंडल की किस परत में लगभग सभी बादल पाए जाते हैं? जैसे आपको पता होगा ये हमारा पूरा पृथ्वी है, पृथ्वी के कई सारे लेयर्स में बांटा गया है, क्षोभ मंडल, मध्य मंडल, समताप मंडल, ठीक है, फिर आपका आयनन मंडल, फिर बाह्य मंडल, इस तरीके से कई प्रकार के भागों में बांटा गया है। तो इन भागों के अलग अलग नाम हैं, अलग अलग काम हैं। तो यहाँ पर फिलहाल हम बात कर रहे हैं क्षोभ मंडल की, ठीक है, क्योंकि जो वायुमंडल है, पूरा जो एटमॉस्फेयर है जहाँ पर जीव जंतु रहते हैं, सांस लेते हैं, पहाड़ हैं, बारिश होती है, वो सब के सब पृथ्वी की सबसे जो पहली लेयर होती है जिसको क्षोभ मंडल यानी ट्रोपोस्फियर कहा जाता है, उसी में होती हैं। तो ऑप्शन नंबर वन हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, हाँ यहाँ पे देख लो उससे पहले जानकारी, पृथ्वी के वायुमंडल का सबसे निचला भाग जिसको क्षोभ मंडल के नाम से भी जाना जाता है, और ये वायुमंडल के द्रव्यमान का लगभग 80 परसेंट और इसके जल वाष्प का और एरोसेल का निन्यानवे परसेंट भाग से ये बना हुआ क्षोभ मंडल आपका। मध्य अक्षांशों के अगर क्षोभ मंडल की औसतन ऊंचाई देखें तो लगभग सत्रह किलोमीटर तक आपका क्षोभ मंडल पाया जाता है, ठीक है। कहीं पर इसको सोलह किलोमीटर भी मानते हैं, इंडिया में इसको सोलह सोलह किलोमीटर के आसपास माना जाता है, ठीक है। और क्षोभ मंडल जो वायुमंडल की मोटाई होती है वो इक्वेटर यानी भूमध्य रेखा पर सबसे ज़्यादा होती है, और जितने भी सभी प्रकार के बादल बादल होते हैं वो क्षोभ मंडल में ही पाए जाते हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। निम्नलिखित में से किस ग्रह का कोई भी उपग्रह नहीं है? शनि ग्रह का है, ठीक है, अरुण का भी है, बृहस्पति का है, शुक्र ग्रह का कोई भी उपग्रह नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। ओके, और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। पृथ्वी अपनी धुरी पर किस डायरेक्शन में घूमती है? तो जैसे मान लो पृथ्वी है, ये आपको मैं बता चुका हूँ, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ठीक है, और यहाँ पर ये क्या होता है, ये ईस्ट डायरेक्शन और ये यहाँ पे क्या है, वेस्ट डायरेक्शन है। तो हमेशा इस बात का ध्यान रखिएगा कि जो पृथ्वी है वो क्या करती है, हमेशा घूमती है वेस्ट टू ईस्ट। कहाँ घूमती है? वेस्ट टू ईस्ट, यानी इस तरीके से ये घूमती है। तभी हमको जो सूर्य है वो ईस्ट से वेस्ट दिखाई देता है, क्योंकि आपने न्यूटन का लॉ पढ़ा होगा तो जब हम आगे की ओर जाते हैं तो और जो स्टैटिक चीज़ें होती हैं, स्थिर चीज़ें होती हैं, वो हमको पीछे की ओर जाते हुए प्रतीत होती हैं, यानी अपोजिट डायरेक्शन में जाते हुए प्रतीत होती हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर है कि अगर चूँकि आपको पता है सूर्य हमारा क्या है, स्थित है, लेकिन जब हमारी पृथ्वी पश्चिम से पूरब घूमेगी तो सूर्य हमको किस डायरेक्शन में जाता हुआ प्रतीत होगा, पूरब से पश्चिम की ओर जाता हुआ प्रतीत होगा। तो यहाँ पर जो सूर्य मतलब पृथ्वी अपनी धुरी पर घूम रही है, पश्चिम से पूरब की ओर घूम रही है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यहाँ पे जाने से पहले यहाँ पे कुछ इसकी डिटेल दी गई है जिनको आप देख सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह आपके सामने दिया गया, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप विश्व के आधे से अधिक टिन का उत्पादन करता है? तो सबसे ज़्यादा जो टिन है वो आपके चाइना में और इंडिया में मतलब इसका इस्तेमाल किया जाता है, और ये दोनों देश कहाँ पर आते हैं, एशिया में आते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चीन हो गया, मलेशिया हो गया, इंडोनेशिया हो गया, दुनिया के अग्रणी टिन उत्पादक देश हैं। और यूरोप विश्व में लोहे अयस्क का प्रमुख उत्पादक है। अगर आपसे टिन उत्पादक की बात करेंगे तो एशिया है, और अगर लोहे उत्पादन की बात करेंगे तो वो आपका क्या हो जाएगा, यूरोप हो जाएगा। और अन्य खनिज संसाधन जैसे हीरा, सोना, प्लेटिनम, इनका अगर सबसे बड़ा उत्पादक अगर हम कॉन्टिनेंट पूछें तो वो आपका अफ्रीका हो जाएगा। तो तीनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, टिन का उत्पादन एशिया में, लोहे का उत्पादन यूरोप में, और खनिज संसाधनों का उत्पादन अफ्रीका में। ओके, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन उच्चतम गुणवत्ता वाला कठोर कोयला है? तो कोयले की कई प्रकार की प्रजाति मतलब टाइप्स होते हैं, उनमें से जो एंथ्रेसाइट कोयला है इसको सबसे अच्छी क्वालिटी का कोयला माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इसमें नब्बे परसेंट से अधिक कार्बन होता है और यह धुआँ रहित होता है, इसको जलाने पर धुआं नहीं निकलता, इसीलिए इसको सबसे अच्छे प्रकार का कोयला माना जाता है। ठीक है, और इसमें चमक भी होती है और इसमें उच्चतम कार्बन सामग्री कम अशुद्धियाँ पाई जाती हैं, इनका जो ऊर्जा घनत्व है वो भी ज़्यादा होता है और अच्छा हाई क्वालिटी का माना जाता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लास्ट है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सबसे ग्रह, सबसे गर्म ग्रह कौन सा है, यानी हॉटेस्ट प्लानिट कौन सा है? तो सभी लोग जानते हैं जो शुक्र है। ठीक है, तो ये इसको सबसे चमकीला ग्रह, सांझ का तारा, भोर का तारा और सबसे गर्म ग्रह, कई नामों से जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और ये सूर्य के सबसे निकट नहीं है, लेकिन इसका जो वातावरण है वो ग्रीन हाउस इफेक्ट कारण ज़्यादा गर्म हो चुका है, इसीलिए ये सबसे ज़्यादा गर्म है, लेकिन ये सूर्य के पास नहीं है। इसे पृथ्वी की जुड़वा बहन के रूप से भी जाना जाता है, इसे भोर का तारा, सांझ का तारा के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, और अगर हम बृहस्पति की बात करेंगे, बृहस्पति के जो गैनीमेड है ये सौरमंडल का सबसे बड़ा सैटेलाइट यानी कि उपग्रह है। ठीक है, और उसी प्रकार से मंगल ग्रह के उपग्रहों की बात करेंगे तो डीमोस और फोबोस ये मंगल ग्रह के उपग्रह हैं। तो ये सारी जानकारी आपको याद रखनी होगी दोस्तों। तो ये हमने क्या किए, पूरे पंद्रह क्वेश्चन देखे वर्ल्ड Geography के। ये बहुत ही वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कई बार रिपीट हुए हैं और इनका जो एनालिसिस है उन एनालिसिस से भी क्वेश्चन बनने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो आप इस वीडियो को देखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इसी प्रकार से अगले एक नए टॉपिक के साथ, नए यूनिट के साथ, नए यूनिट के प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ हम आपके सामने आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।